हेलो एवरीवन, बेटा लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था disease एंड हेल्थ के बारे में। आज हम पढ़ेंगे बेटा common method of transmission of disease. तो यहाँ पर हमने बेटा लेफ्ट साइड में रखा है इन्फेक्टेड पर्सन को और राइट साइड में है हेल्दी पर्सन। तो यहाँ पर इन्फेक्टेड पर्सन से जो disease है वो किन किन मीडियम से जो है इस हेल्दी पर्सन को इन्फेक्ट कर सकती हैं। तो इसमें सबसे पहला होगा बेटा direct contact, second by air, है ना, थर्ड बेटा by food, fourth by mosquito and fifth by insect. तो इन सभी तरीके से जो है इन्फेक्टेड पर्सन से बीमारी जो है वो ट्रांसमिट हो सकती है। तो यहाँ पर नेक्स्ट बेटा mean of spread of infectious disease. तो सबसे पहला बेटा थ्रू एयर। तो एयर से कौन कौन सी बीमारियाँ जो हैं वो स्प्रेड हो सकती हैं, जिसमें आ जाएगी बेटा आपकी common cold, TB and pneumonia, और इसमें बेटा कोविड भी आ सकता है, covid19. ये सारी बीमारियां जो हैं किससे फैल सकती हैं बेटा, ये थ्रू एयर जो है वो फैल सकती हैं। नेक्स्ट है बेटा थ्रू वाटर। वाटर से जो बीमारियां होगी बेटा जो कि या तो पोल्यूटेड वाटर है या फिर कॉन्टामिनेटेड वाटर है, इससे क्या होगी, ये बीमारियां जो हैं वो ट्रांसमिट हो सकती हैं। जैसे कोलेरा जो है, जैसे कि इसको हम बोलते हैं बेटा हैजा। तो ये जो बीमारी है बेटा ये क्या हो सकती है, ट्रांसमिट हो सकती है। नेक्स्ट है बेटा बाय वेक्टर। तो वेक्टर में हम पढ़ते हैं बेटा जैसे डॉग, कैट, मंकी, मॉस्किटो, ये आ, क्या कहलाते हैं बेटा, ये वेक्टर कहलाते हैं। इनसे जो बीमारियां ट्रांसमिट हो सकती हैं उनमें हम पढ़ते हैं बेटा रैपीज, मलेरिया एंड डेंगू। ये बीमारियां जो हैं इन वेक्टर की वजह से क्या हो सकती है बेटा, ट्रांसमिट हो सकती हैं। नेक्स्ट है बेटा थ्रू सेक्सुअल कॉन्टैक्ट। तो इनको बोलते हैं बेटा एसटीडी, है ना, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड disease. तो इनमें जो आती है बेटा कॉमन एग्जांपल हमारे यहाँ पर जो है वो है बेटा एड्स। तो एड्स जो है एक इन्फेक्टेड पर्सन से एक हेल्दी पर्सन को ट्रांसमिट हो सकती है। नेक्स्ट है बेटा थ्रू फिजिकल कॉन्टैक्ट। तो फिजिकल कॉन्टैक्ट में कौन सी बीमारियां होंगी बेटा, जो फंगल इन्फेक्शन है वो हमारे क्या हो सकते हैं बेटा, ट्रांसमिट हो सकते हैं। तो यहाँ पर हमने याद रखनी है बेटा एड्स की full form acquired immuno deficiency syndromes. तो ये क्या होगी बेटा एड्स की फुल फॉर्म, और इसके लिए जो virus है जो कि इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है उसको हम बोलते हैं बेटा एच आई वी virus. तो इसकी जो फुल फॉर्म है ये भी आपने याद रखनी है, human immuno deficiency virus. Next है बेटा बेटा method of transmission of AIDS. तो एड्स जो है वो किस आ, किस तरह से जो है वो ट्रांसमिट हो सकती है। तो सबसे पहला बेटा इसमें थ्रू सेक्सुअल कॉन्टैक्ट, क्योंकि बेसिकली एड्स के केस में क्या होता है बेटा, यदि ब्लड जो है एक इन्फेक्टेड पर्सन से एक जो है हेल्दी पर्सन में क्या हो जाए बेटा ट्रांसमिट हो जाए, तो उसमें क्या हो जाएगी बेटा एड्स की बीमारी जो है वो ट्रांसमिट हो जाएगी। तो नेक्स्ट बेटा ब्लड ट्रांसफ्यूज जो है ट्रांसफ्यूजन, इसमें क्या होगा बेटा, यदि एक जो है इन्फेक्टेड पर्सन है और इससे जो है बेटा ब्लड हमने एक हेल्दी पर्सन को दे दिया और इस हेल्दी पर्सन को भी क्या हो जाएगी बेटा, एड्स हो जाएगी यदि ये इन्फेक्टेड होगा। तो ये ब्लड ट्रांसफ्यूज़न से भी हो सकती है। नेक्स्ट है बेटा इन्फेक्टेड नीडल का यूज़ करने से या जो ब्लेड्स हम यूज़ करते हैं उनका यूज़ करने से। नेक्स्ट है बेटा it may also get transmitted from infected mother to her foetus. तो एक मदर है बेटा, सपोज उसको एड्स है तो उसके बच्चे को भी क्या हो सकती है बेटा, एड्स हो सकती है। नेक्स्ट है बेटा प्रिवेंशन। तो इसमें प्रिवेंशन के लिए हम क्या कर सकते हैं बेटा, सबसे पहले जो है avoid transfusion of infected blood. मान लीजिए कोई इन्फेक्टेड पर्सन है तो उसका ब्लड जो है हमने क्या नहीं करना चाहिए बेटा, ट्रांसफ्यूज़न नहीं करना चाहिए या ट्रांसफ़र नहीं करना चाहिए किसी हेल्दी पर्सन को। नेक्स्ट है बेटा it always use disposable needle. ऐसी नीडल हमने क्या करनी चाहिए बेटा, यूज़ करनी चाहिए जो क्या हो, डिस्पोजेबल हो, है ना। नेक्स्ट है बेटा avoid sexual contact with unknown person. तो ये सेक्सुअल कॉन्टैक्ट जो है हमें क्या करना चाहिए बेटा, अवॉइड करना चाहिए। नेक्स्ट है बेटा avoid the same razor used in salon. तो सैलून में क्या होता है बेटा, रेजर जो हम यूज़ करते हैं वो हमें फ्रेश रेजर का ही क्या करना चाहिए बेटा, यूज़ करना चाहिए। नेक्स्ट है बेटा organ specific and tissue specific manifestation. इसका मतलब क्या है बेटा कि सपोज कोई भी पैथोजन जो है, मतलब कोई भी जो माइक्रोब है वो किसे जो है अफेक्ट करता है। सपोज यदि हम बात करें कि जो माइक्रोब जो है नोज़ के थ्रू एंटर करेगा, मींस एयर बोरेन या एयर के थ्रू जो एंटर करेगा वो बेसिकली किसको अफेक्ट करेगा बेटा, लंग्स को अफेक्ट करेगा। जैसे बेटा बैक्टीरिया जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है टीबी के लिए, ट्यूबरक्लोसिस के लिए। जो टीबी की बीमारी होती है उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है बेटा, बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होता है। नेक्स्ट है बेटा microbe which enter through mouth. यदि कोई बैक्टीरिया माउथ से एंटर करेगा बेटा वो किसको जो है अफेक्ट करेगा, वो अफेक्ट करेगा बेटा लीवर को या फिर स्टमक को या फिर जो है स्मॉल इंटेस्टाइन को। मीन्स जो हम फूड के थ्रू कोई भी माइक्रोब यदि हमारी बॉडी के अंदर एंटर करेगा तो मेनली वो किसे अफेक्ट करेगा बेटा, वो हमारे लीवर को अफेक्ट करेगा। तो इसमें बेटा जैसे जॉन्डिस एक बीमारी होती है जो कि किसकी वजह से होती है बेटा, बैक्टीरिया की वजह से होती है, है ना। टाइफाइड है जैसे, वो भी किसकी वजह से होती है बेटा, बैक्टीरिया की वजह से होती है। नेक्स्ट है बेटा virus. virus जो है बेटा ये यदि हम बात करें बेटा एड्स की तो ये किसके थ्रू जो है एंटर करेगा बेटा, ये सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के थ्रू एंटर करेगा या फिर जो है नीडल के थ्रू, हमने पहले ये पढ़ चुके हैं। तो ये बेसिकली क्या होता है बेटा, ये स्प्रेड होता है थ्रू द लिम्फ. ये जो होता है ब्लड का पार्ट होता है बेटा, किसका पार्ट होता है, ब्लड का पार्ट होता है लिम्फ, तो उसके थ्रू ये कंप्लीट बॉडी के अंदर क्या कर जाता है बेटा, ये स्प्रेड हो जाता है और हमारे जो इम्यून सिस्टम है उसको क्या कर देता है बेटा, ये डैमेज कर देता है। नेक्स्ट है बेटा virus विच कोज जो है ब्रेन फीवर। तो ये बुखार होता है बेटा जो कि किसकी वजह से होता है बेटा, मॉस्किटो की वजह से होता है। तो ये बेसिकली कैसे इन्फेक्ट होता है बेटा, सपोज एक जो है अनहेल्दी पर्सन है या इन्फेक्टेड पर्सन है, उसको ये मॉस्किटो जो है उसको बाइट करके और एक हेल्दी पर्सन को भी ये बाइट कर जाए तो उसको क्या हो जाएगा बेटा, ये जो है ब्रेन फीवर हो जाएगा। तो इस तरह से जो है बेटा अलग अलग माइक्रोब जो है अलग अलग बीमारी के लिए क्या होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं। नेक्स्ट है बेटा प्रिंसिपल ऑफ ट्रीटमेंट, कि किसी भी बीमारी को ट्रीट करने के लिए हमने कौन कौन से प्रिंसिपल्स का यूज़ करना चाहिए। तो सबसे पहला जो इसमें है क्या है बेटा, कि हमें रिड्यूस करना चाहिए अफेक्ट ऑफ disease. जो भी बीमारी है उसके अफेक्ट को हमने क्या करना पड़ेगा बेटा, सबसे पहले कम करना पड़ेगा। और सेकंड में क्या होगा बेटा, टू किल द माइक्रोब. तो इसके लिए हमें जो है दवाइयाँ वगैरह जो है वो लेनी पड़ेगी। तो सबसे पहले बेटा to reduce the effect of disease. तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं बेटा, एक तो मेडिसिन हम ले सकते हैं एंड जो है उसके लिए जो है हम बेड रेस्ट ले सकते हैं ताकि हम एनर्जी को क्या कर सकें बेटा, कंजर्व कर सकें। नेक्स्ट है बेटा कि यहाँ पर हम जो कैटेगरी होती है दवाइयों की जो कि हम डेली लाइफ में लेते हैं, तो कुछ आपको पता होना चाहिए बेटा, सारी ये याद करने की आपको ज़रूरत नहीं है, बस ये थोड़ा सा आपको पता हो। जैसे पैरासीटामोल होती है बेटा, ये किसके लिए यूज़ करते हैं हम, फीवर और पेन के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। ऐसे ही कॉमीफ्लेम जो है इसका यूज़ भी बेटा पेन या फिर फीवर से रिलीफ पाने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। और डोमपरिडोन जो है ये बीमारी बेटा वोमिटिंग वगैरह के लिए हम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट बेटा कोमीफ्लेम जो होती है इसको हम रिड्यूस इन्फ्लेमेशन को यूज़ कर इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करने के लिए इसका क्या करते हैं बेटा, यूज़ करते हैं। और एविल जो कि आपके मार्केट में मिलती है उसका हम यूज़ करते हैं बेटा, जो एलर्जी वगैरह हो जाती है उसके लिए हम इसका यूज़ करते हैं। ये आपने याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है बेटा, बस थोड़ा सा इसके बारे में आपको पता हो। नेक्स्ट जो आपका स्टेप था बेटा टू किल द माइक्रोब. तो फर्स्ट में तो हमने क्या किया है बेटा, उसके इफेक्ट को कम किया है। सेकंड क्या होगा बेटा, टू किल द माइक्रोब. तो किसी भी माइक्रोब को किल करने के लिए बेटा, उसको ख़त्म करने के लिए हमें क्या लेनी पड़ेगी बेटा, सूटेबल एंटीबायोटिक या ड्रग्स जो है हमें लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर बेटा कुछ जो है एंटी बैक्टीरियल जो है या एंटीबायोटिक जो होती है बेटा वो किस काम में ली जाती है बेटा, टू किल द या फिर stop the growth of bacteria. Bacteria की जो ग्रोथ है उसको रिड्यूस करने के लिए हम इनका यूज़ करते हैं। तो जैसे हम पेनिसिलिन यूज़ करते हैं बेटा, तो इसका क्या यूज़ होता है बेटा कि जो बैक्टीरिया है उसकी ग्रोथ को क्या करते हैं बेटा, हम स्टॉप करते हैं। तो एंटीबायोटिक क्या करती है कि जितने भी बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया के केस में बेटा सबका जो प्रोसेस होता है बायोकेमिकल वो लगभग लगभग सेम रहता है। तो इसलिए जो एंटीबायोटिक दवाइयाँ होती हैं वो एक दवाई काफ़ी सारे जो है बैक्टीरिया को क्या कर सकती है बेटा, जो है डैमेज कर सकती है। तो इनका जो प्रोसेस होता है वो क्या होता है बेटा, जो बैक्टीरिया होता है वो एक सेल वाल बना लेता है। क्या बना लेता है एक बेटा, एक सेल वाल बना लेता है जो कि उसे क्या दे बेटा, प्रोटेक्शन दे। लेकिन जो एंटीबायोटिक हम यूज़ करते हैं बेटा वो क्या करती है, वो इस प्रोसेस को क्या कर देती है बेटा, ब्लॉक कर देती है। इस प्रोसेस को क्या कर देती है, ब्लॉक। फिर मतलब वो क्या नहीं बना पाते, सेल वाल नहीं बना सकते अराउंड देयर सेल मेम्ब्रेन। तो उसकी सेल मेम्ब्रेन के बाहर जो है वो एक सेल वाल नहीं बना पाते, तो इस वजह से क्या हो जाएंगे बेटा, वो डैमेज हो जाएंगे। तो उसके अलावा कुछ बेटा यहाँ पर मेडिसिन जो है यहाँ पर हम यूज़ करते हैं, जैसे बेटा एंटीवायरल, तो वायरल इन्फेक्शन के लिए हम यूज़ करते हैं, है ना। एंटी फंगल जो है फंगल इन्फेक्शन के लिए यूज़ करते हैं बेटा। एंटी प्रो प्रोटोजोअल मेडिसिन, ये बेटा प्रोटोजोअल इन्फेक्शन के लिए हम इनका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है बेटा प्रिंसिपल ऑफ प्रिवेंशन। तो हमने पहले भी सुना है बेटा principle of prevention means prevention is better than cure. तो यहाँ पर हमें जो है प्रिवेंशन रखनी होती है बेटा किसी भी बीमारी से। तो जैसे हम बात करें बेटा जनरल वे ऑफ प्रिवेंशन, तो इसमें क्या होगा क्या कि public and personal hygiene and balance diet. तो किसी भी disease से आ, हमें अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा बेटा कि एक तो बैलेंस डाइट हमने जो हमारी डेली रूटीन में ऐड करनी पड़ेगी और प्रॉपर जो है एक्सरसाइज हमने जो है हमारे डेली रूटीन में ऐड करनी पड़ेगी। नेक्स्ट है बेटा यदि कोई जो है एयर बोरेन disease है, मतलब जो एयर से बीमारी होती है उससे बचने के लिए हमें जो है क्राउडेड एरिया से दूर रहना पड़ेगा। और यदि वाटर बोरेन बीमारियां जो हैं उससे बचने के लिए हमें जो है सेफ ड्रिंकिंग वाटर का क्या करना पड़ेगा बेटा, यूज़ करना पड़ेगा। नेक्स्ट है बेटा स्पेसिफिक वे ऑफ प्रिवेंशन। तो स्पेसिफिक वे ऑफ प्रिवेंशन का यूज़ तब किया जाता है बेटा जब एक बीमारी बहुत बड़ी कम्युनिटी के अंदर फैल जाती है। जैसे आज के रिस्पेक्ट में हम बात करें covid19 की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर हम जो ट्रीटमेंट लेते हैं बेटा वो कौन सा लेंगे, स्पेसिफिक वे ऑफ प्रिवेंशन। तो इसके केस में क्या होगा बेटा कि हम जो है इस बीमारी से बचने के लिए immunization करते हैं, मतलब इम्यूनिटी बिल्ड करते हैं किसी भी व्यक्ति के या किसी भी कम्युनिटी के अंदर। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं बेटा, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं जो है वैक्सीनेशन। तो यहाँ पर क्या है बेटा, वैक्सीनेशन के अंदर क्या होता है, it is the process of introducing a weakened pathogen inside the body of the host to fool his or her immune system to produce antibodies against that particular disease. तो यहाँ पर क्या होता है बेटा, सपोज एक व्यक्ति है और इसको जो है सपोज एक covid19 है, इसको क्या है, सपोज एक covid19 है, तो इसको हम क्या करते हैं बेटा, इसको हम वैक्सीन देते हैं। इसको हम क्या देंगे बेटा, वैक्सीन देंगे। और ये वैक्सीन जो होगी इसमें भी क्या होगा बेटा, covid19 का virus होगा, लेकिन ये जो virus होगा बेटा वो क्या होगा, वीकेंड होगा। वो कैसा होगा, वीकेंड होगा। तो इस virus के अगेंस्ट ये जो व्यक्ति है इसका जो इम्यून सिस्टम है वो क्या करेगा बेटा, वो जो है एंटीबॉडीज़ जो है वो प्रिपेयर करना शुरू कर देगा। और एंटीबॉडीज जो प्रिपेयर करेगा वो इस जो है virus को क्या कर देगा बेटा, जो है डैमेज कर देगी। तो यहाँ पर क्या होता है कि यदि रियल में कोई virus इस बॉडी को अफेक्ट करेगा तो उस टाइम पे जो इसका इम्यून सिस्टम है तो उस एक्चुअल virus को क्या कर देगा बेटा, वो उसको डैमेज या उसको जो है ख़त्म कर देगा। तो इसलिए जो हम वैक्सीनेशन का प्रोसेस अप्लाई करते हैं किसी भी एक पर्टिकुलर वे ऑफ प्रिवेंशन के लिए। तो वैक्सीनेशन क्या है बेटा, वैक्सीनेशन जो है it help to immune system develop protection from a disease. किसी भी बीमारी से बचने के लिए जो एक इम्यून सिस्टम डेवलप करना होता है एक पर, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के अंदर या पर्टिकुलर व्यक्ति के अंदर, तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं बेटा, वैक्सीनेशन बोलते हैं। तो बहुत सारी वैक्सीनेशन हम पहले भी हो चुकी है, जैसे हम टेटनस की बात करें है ना, या फिर हम पोलियो की बात करें या बीसीजी की बात करें, तो ये सारे क्या है बेटा वैक्सीनेशंस थे जो कि जैसे हम स्मॉल पॉक्स की बात करते हैं बेटा, तो स्मॉल पॉक्स के लिए जो है वैक्सीन इन्वेंट हुई थी बेटा सेवनटीन नाइन्टी सिक्स के अंदर। तो ये किसने की थी बेटा, एडवर्ड जेनर ने की थी, जिसका जिससे हमें किससे निजात मिली थी बेटा, स्मॉल पॉक्स से निजात मिली थी। तो इसके बाद है बेटा कुछ बीमारियां हैं जिसके बारे में आपको थोड़ा सा याद रखना है। तो यदि हम बात करें बेटा मलेरिया, तो मलेरिया होता है बेटा प्रोटोजोआ से, और इसके अंदर बेसिकली क्या होता है बेटा, फीवर होता है, है ना। टाइफाइड की बात करें बेटा, ये होता है बैक्टीरिया से, तो इसके अंदर भी क्या होता है बेटा, फीवर होता है, या स्मॉल आंत जो छोटी आंत होती है बेटा उसके अंदर जो है इन्फेक्शन हो जाता है। यदि हम बात करें बेटा एड्स की, तो ये virus के द्वारा होता है जिसका नाम है एच आई वी, और इसमें के केस में क्या होता है बेटा, it is not a disease itself, ये कोई बीमारी नहीं है बेटा, लेकिन ये क्या होती है, ये आ, हमारे जो लिम्फ है जो कि ब्लड के अंदर होती है उसको क्या करता है बेटा, अफेक्ट करता है, जिसके द्वारा जो है हमारा इम्यून सिस्टम क्या करता है बेटा, डैमेज हो जाता है, और हम छोटी छोटी बीमारियों को भी आ, उसको फिर छोटी छोटी बीमारी के अगेंस्ट हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो अच्छे से वर्किंग नहीं कर पाता। यदि हम बात करें बेटा डेंगू की, तो ये भी एक वायरल बीमारी है और इसके केस में भी क्या होता है बेटा, फीवर और हेडेक होता है। नेक्स्ट है बेटा वोम्स। वोम्स से रिलेटेड ये बीमारी बीमारियाँ जो होती है बेटा, ये स्टमक जो पेट दर्द होता है वो वोम से रिलेटेड होती है बेटा। कालाजार, तो कालाजार जो है बेटा ये प्रोटोजोआ से होता है और इसमें जो है इसको हम ब्रेन फीवर भी नाम देते हैं। उसके बाद है बेटा राउंड जो है वोम, ये जो है स्मॉल ये स्टमक के अंदर जो है पेन होता है इसके केस में। नेक्स्ट बेटा सार्स, ये हमारा जो है बैक्टीरिया से होता है बेटा, और इनके बारे में आपने बहुत पहले से सुना होगा, swine flu, bird flu, Ebola, ये सभी किससे होते हैं बेटा, virus से होते हैं और ये स्प्रेड होते हैं। ये तीनों जो हैं क्या होते हैं बेटा, स्प्रेड होते हैं। और इसमें ट्वेल्थ आ जाएगा आपका कोविड, है ना, तो ये भी क्या होगा बेटा, virus से होगा और ये भी क्या होता है बेटा, स्प्रेड होता है। तो आई थिंक आपको ये क्लियर हो गया होगा बेटा। तो यहाँ पर हमारा जो चैप्टर है वो हो जाता है बेटा कंप्लीट। इसके बाद हम इसके करेंगे बेटा क्वेश्चन आंसर। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।